की ट्रेनिंग आज बलौदाबाजार Raipur संभाग के कर्मचारियों को ट्रेनिंग दी जाएगी। अधिकारियों और कर्मचारियों का प्रशिक्षण कार्यक्रम है। Raipur के न्यू सर्किट हाउस में प्रशिक्षण दिया जाएगा। सुबह दस बजे मतगणना को लेकर जानकारी दी जानी है और साथ ही कर्मचारियों और अधिकारियों को ट्रेनिंग दी जाएगी। तो तीन दिसंबर को मतगणना, लेकिन उससे पहले लगातार अधिकारियों और कर्मचारियों को ट्रेनिंग दी जा रही है। Raipur के न्यू सर्किट हाउस में प्रशिक्षण दिया जाएगा जो कि सुबह दस बजे से शुरू होगा। तो मतगणना को लेकर लगातार छत्तीसगढ़ में तैयारियां तेज होती जा रही हैं। निर्वाचन आयोग के अधिकारी स्ट्रांग रूम का निरीक्षण भी कर रहे हैं, लेकिन समय समय पर अधिकारियों और कर्मचारियों को ट्रेनिंग भी दी दी जाएगी। Raipur से मेरे सहयोगी लगातार हमारे साथ बने हैं। नितिन, तीन दिसंबर समय ज्यादा दूर नहीं है, लेकिन उससे पहले अधिकारियों और कर्मचारियों को लगातार ट्रेनिंग दी जा रही है। आज कहां कहां ट्रेनिंग दी जाएगी और ट्रेनिंग में क्या कुछ दिशा निर्देश भी दिए जा सकते हैं?
देखिए, तीन तारीख को काफ़ी बड़ा दिन है, प्रत्याशियों के भविष्य का फैसला होना है और इसको लेकर अब लगातार ट्रेनिंग जो है शुरू हो गई है। आज बलौदाबाजार और Raipur संभाग में ये तमाम जो कर्मचारी हैं जो वो तीन तारीख को निर्वाचन की ड्यूटी में लगेंगे और मतगणना की ड्यूटी में लगेंगे, उन तमाम लोगों को आज जो है ट्रेनिंग दी जाएगी। Raipur के न्यू सर्किट हाउस में ट्रेनिंग दी जाएगी। सुबह दस बजे से इस ट्रेनिंग की शुरुआत होगी। एक प्रशिक्षण के रूप में उनको बताया जाएगा कि किस प्रकार से मतगणना होनी है, क्या कुछ सुरक्षा के लिहाज से क्या कुछ करना है और किस तरह से काम रहेगा, बैलेट पेपर का किस प्रकार से उपयोग करना है और मत मतगणना किस प्रकार से करनी है, किस प्रकार से गिनती करनी है पर्ची की, जिस प्रकार के प्रत्याशियों को वोट पड़े हैं, इन तमाम चीज़ों को लेकर बारीकी से आज न्यू सर्किट हाउस में निर्वाचन के बड़े अधिकारियों द्वारा समझाया जाएगा। चूँकि कई ऐसे अधिकारी हैं जो पहली बार निर्वाचन के काम में लगे थे, चाहे अलग अलग प्रकार के शिक्षकों की बात की जाए, अलग विभाग की बात की जाए, उन तमाम अधिकारियों को इस बार निर्वाचन की ड्यूटी में लगाया गया था। तो उन अधिकारियों को खासतौर पर आज जो है उनकी मौजूदगी में एक विशेष प्रशिक्षण दिया जाएगा और तीन तारीख को किस प्रकार की ड्यूटी उनकी रहेगी, इन तमाम विषयों की जानकारी आज पूरी बारीकी से न्यू सर्किट हाउस में दी जाएगी। बलौदाबाजार में भी इसी प्रकार का कार्यक्रम है। पूरे Raipur संभाग में अलग अलग तरह से यह कार्यक्रम आयोजित है। मुख्य रूप से वहाँ के जो यहाँ मुख्य अधिकारी हैं रीना बाबा खांगाले, उनकी मौजूदगी में पूरा कार्यक्रम रहेगा। कलेक्टर सर्वेश्वर भूरे भी इस कार्यक्रम में नजर आएंगे। हो सकता है एस एस पी प्रशांत अग्रवाल भी सुरक्षा के लिहाज से वहां मौजूद हों। लेकिन एक बड़ी ट्रेनिंग आज न्यू सर्किट हाउस में दी जाएगी। लगातार एक से दो दिन की यह ट्रेनिंग रहेगी। उसके बाद तीन तारीख को ये तमाम अधिकारी निर्वाचन की ड्यूटी में रहेंगे और बारीकी से प्रत्याशी के भविष्य का जिस प्रकार से मतगणना होनी है उन तमाम कामों को करते नजर आएंगे। फिलहाल आज एक बड़ी ट्रेनिंग है, न्यू सर्किट हाउस में यह ट्रेनिंग रखी गई है। दस बजे से इस ट्रेनिंग की शुरुआत होगी।